तुम्हारे दिमाग में जो ये अच्छे अच्छे से ख्याल आते हैं, मैं उनकी सराहना करता हूँ, लेकिन मैं तुमसे एक बात बताना चाहता हूँ। तुम जिनके बारे में सोच रहे हो उनको बदलने का, क्या तुमने कभी ये सोचा है कि क्या वो लोग बदलना चाहते हैं? क्या उनकी बदलने वाली मानसिकता है? अगर वो बदलना ही नहीं चाहते हैं तो तुम बार-बार कोशिश करके भी क्या कर लोगे? क्योंकि यहाँ पर जो लोग बदलना नहीं चाहते मेरे बच्चे, उनके दिमाग में तुम जितने मर्जी अच्छे ख्याल डालते रहो, जब उनके दिमाग में ये चीज़ आ जाती है कि उन्होंने बदलना ही नहीं है, तो फिर वो उसी तरीके से अपनी जिद पर अड़े रहते हैं। इसलिए कोशिश वहाँ पर करो जहाँ पर तुम्हें लगे कि तुम कुछ बदलाव ला सकते हो। जहाँ पर तुम कोशिश करते रह जाओ और बदलाव आए ना, वहाँ पर कोशिश करने का भी क्या फ़ायदा। तुम्हें पता है तुम्हारी सोच बहुत अच्छी है, तुम तुम इतने समझदार हो कि तुम्हें पता है कि तुम किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आ सकते हो, लेकिन तुम तब उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ लेकर आओगे जब वो खुद अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ लाना चाहते हो। ज़बरदस्ती तुम किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ ला ही नहीं सकते हो, कभी भी नहीं ला सकते हो। और इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जब भी कोई निर्णय लो तो सोच समझ कर लो, क्योंकि तुम्हारे आसपास कुछ ऐसे लोग भी हैं जो तुम्हारे बारे में अच्छा तो नहीं सोचेंगे, लेकिन हाँ, उन्हें जब जब मौका मिलेगा वो तुम्हारे लिए बुरा ज़रूर सोच सकते हैं, वो तुम्हारे लिए गलत ज़रूर सोच सकते हैं। तो इसलिए जब तुम्हें लगता है कि तुम किसी चीज़ में बदलाव ला सकते हो, तुम कहीं पर कुछ अच्छा कर सकते हो, और जब तुम अच्छा करने जाते हो तो उसका पलटकर भी तुम्हें उतना ही अच्छा परिणाम मिलता है, तब तो तुम वो कोशिश करो, वरना ऐसी जगह पर कोशिश मत करो जहाँ तुम कोशिश करते रह जाओ और तुम्हें परिणाम दुखद ही मिले। क्योंकि जब पत्थर पे सर मारा जाता है तो सर तुम्हारा ही टूटेगा, पत्थर का कुछ नहीं बिगड़ेगा। इसलिए क्योंकि कुछ बच्चे मेरे ऐसे हैं जो इतने ज़िद्दी हैं और जो इतने गलत निर्णय लेने के बाद भी अपने निर्णय पर अड़े रहते हैं, उनको हमेशा लगता है कि वो सही हैं। मैं बार-बार उनको आगाह करता हूँ, लेकिन उनको तब भी समझ नहीं आती। फिर मैं उनको वक्त के भरोसे छोड़ देता हूँ कि वक्त आने दो, उनको सब पता लग जाएगा। इसलिए तुम भी वक्त पर छोड़ दो उन लोगों के लिए जिनको समझ ही नहीं आती हैं चीज़ें, और तुम बस खुश रहो, सदा खुश रहो।